Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, NORCET 6 का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। बिल्कुल सही और सटीक जानकारी आपको brand of nursing YouTube channel के द्वारा दी जा रही है। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन का वीडियो आपको हमारे द्वारा दिया जा रहा है। वीडियो को शेयर, चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सारी बातें डिटेल में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि NORCET 6 के लिए जो application form है वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है इसका भी डिटेल जो वीडियो है वो आपको हमारे चैनल पर थोड़ी देर में मिल जाएगा। क्वालिफिकेशन की अगर सबसे पहले बात करें तो बीएससी NURSING ऑनर्स आपने किया है या फिर आपने कंटिन्यू बीएससी NURSING कोर्स कर रखा तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी NURSING कैंडिडेट को एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। किसी भी स्टेट NURSING काउंसिल से या फिर आईएनसी से आपको रजिस्टर्ड होना कंपलसरी है। इसके अलावा जो कैंडिडेट यहाँ पर जीएनएम कैंडिडेट हैं तो जीएनएम कैंडिडेट के लिए 2 ईयर का मिनिमम 50 बेडेड हॉस्पिटल का जो एक्सपीरियंस है वो रखा गया है। इसके अलावा इनको भी ये बताया गया है कि आपको भी एज ए रजिस्टर्ड नर्स और मिडवाइफ स्टेट NURSING काउंसिल में फिर इंडियन NURSING काउंसिल में रजिस्टर्ड होना ज़रूरी होगा। चलिए अब एज लिमिट पर भी डिस्कस कर लेते हैं। तो जितने भी एमसीएज हैं उनके लिए तो 18 से लेकर 13 जो ईयर है, 30 ईयर यहाँ पर रखा गया है। एज रिलैक्सेशन है वो आपको अपनी कैटेगरी के हिसाब से मिल जाएगा, उस पर भी अपन डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा जो एप्लीकेशन फ़ीस है उसकी अगर बात करें तो जो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट हैं उनके लिए वही यहाँ पर जो 3000 जो रुपीज़ हैं वो रखे गए हैं। एससी एसटी और जो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर 2400 जो रुपीज़ हैं वो रखे गए हैं। इसके अलावा जो पर्सन जो पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर कोई भी जो फीस है वो नहीं रखी गई है। इसके अलावा जो भी कैंडिडेट हैं एससी और एसटी के हैं उनको फ़ीस रिफ़ंड हो जाएगी, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि आपको एग्ज़ाम में अपीयर होना पड़ेगा। मतलब आपने जैसे मान लीजिए फॉर्म भर दिया है तो फॉर्म भरने के बाद आपको एग्ज़ाम देने जाना होगा। अगर आप एग्ज़ाम देने नहीं जाते हैं तो आपकी फ़ीस रिफ़ंड नहीं होगी। इसके अलावा जो आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम है वो आपका साथियों फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को होने वाला है और जो मेन एग्ज़ाम है वो फिफ्थ ऑफ मई को होने वाला है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट डेट हैं, आप ध्यान में रखिएगा। पहला एग्ज़ाम 14 अप्रैल को है और दूसरा जो एग्ज़ाम है वो फिफ्थ मई को होने वाला है। हालांकि इस नोटिफिकेशन में कहीं भी मेंशन नहीं है स्किल टेस्ट वगैरह के बारे में, तो अपन उसको भी लेके थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए, ऑनलाइन जो application form है साथियों वो स्टार्ट हो चुके हैं। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फरवरी से लेके आप सेवनटीन्थ ऑफ मार्च तक यहाँ पर अपना ऑनलाइन फॉर्म सबमिट कर दीजिए। जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म सबमिट कर दीजिए, लास्ट डेट का इंतज़ार मत कीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पर हम आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट फॉर्म भरने वाले हैं, अगर उनके फॉर्म में कोई भी गलती हो जाती है तो घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। एटीन्थ ऑफ मार्च 2024 से लेकर ट्वेंटीथ ऑफ मार्च तक आप यहाँ पर उसमें करेक्शन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना यदि आपने application form भरा और उसमें आपकी फ़ोटो या आपका थंब या आपका सिग्नेचर या आपकी कैटेगरी गलत भरी जाती है तो उसमें आप बिल्कुल भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए सारी जो बातें हैं वो बिल्कुल एकदम सही सही भरना है, सारी डिटेल को क्रॉस चेक करना है, उसी के बाद आपको अपना जो application form है वो सबमिट करना है। अब यहाँ पर अपन ये डिस्कस करने वाले हैं कि क्या यहाँ पर लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जा सकता है। तो देखिए साथियों, इसका अपने को बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, कोई लास्ट डेट एक्सटेंड नहीं की जाएगी, हम आपको बता रहे हैं। इसके अलावा एज जो रिलैक्सेशन है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अपनी कैटेगरी के हिसाब से जो आपको है वो मिल जाएगा। अगर आप एस सी एस टी में हैं, अगर आप ओ बी सी में हैं तो थ्री ईयर का आपको मिलता है। इसके अलावा आप अगर एस सी एस टी में तो फाइव ईयर का आपको मिलता है, P W B D candidate और टेन ईयर का आपको मिलेगा। तो ये जो सारी रूल जो रेगुलेशंस हैं वो पहले वाले ही रहने वाले हैं। इसके अलावा जो कैंडिडेट यहाँ पर O B C N C L में हैं तो उनको क्या करना है, अपना जो सर्टिफिकेट है साथियों वो वन अप्रैल और 2023 से लेके 31 मार्च 2024 के बीच का बना हुआ होना चाहिए। इसके बाद अगर बनवाओगे तो वो वैलिड नहीं होगा। तो आप अभी अपना सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए जो फॉर्मेट आता है कास्ट सर्टिफिकेट का, उसके लिए आप अप्लाई कर दीजिए ताकि आपका जल्दी से जल्दी बन के आ सके, क्योंकि फिर आप इनएलिजिबल हो जाएंगे। इसके अलावा जो कैंडिडेट अभी अपीयर है वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं, केवल और केवल वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिनका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आ चुका है। इसके अलावा यहाँ पर एक बड़ा चेंजेज किया गया है और बड़ा चेंजेज ये किया गया है साथियों, इस बार जब भी आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो एग्ज़ाम में आपको फिक्स टाइम मिलने वाला है। चलिए अब आपको सारा रूल रेगुलेशन समझा देते हैं। सबसे पहले तो आपका प्री एग्जाम होने वाला है, उसमें आपके हंड्रेड एम सी क्यू आने वाले हैं, उसमें से बीस आपके जीके के होंगे, एट्टी आपके NURSING से होंगे, वन थर्ड माइनस मार्किंग होने वाला है। लेकिन जो क्वेश्चन आएंगे क्वेश्चन पेपर में साथियों इस बार फाइव सेक्शन होंगे। देखिए ध्यान से समझिएगा, एक सेक्शन में ट्वेंटी क्वेश्चन होने वाले हैं और एक सेक्शन करने के लिए आपको अट्ठारह मिनट मिलने वाले हैं। तो मतलब ये है कि बीस क्वेश्चन आपको अट्ठारह मिनट में कर लेने हैं। अगर आपने नहीं किए तो नेक्स्ट जो सेक्शन है वो अपने आप ऑटोमेटिक आ जाएगा और उसके बाद आप उसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो ये एक बड़ा चेंजेस किया गया है AIIMS NORCET 6 में। इस बार हर क्वेश्चन का टाइम फिक्स कर दिया गया है, तो आपको बीस क्वेश्चन करने के लिए अट्ठारह मिनट का टाइम दिया जाएगा और पाँच सेक्शन पेपर में होने वाले हैं, एक सेक्शन में बीस क्वेश्चन होंगे। तो पाँच सेक्शन के हंड्रेड क्वेश्चन हो गए और हंड्रेड क्वेश्चन के लिए आपको टाइम मिलेगा यहाँ पर नब्बे मिनट का। तो ये आपके लिए है। इसके अलावा जो आपका पेपर है वो ऑटोमेटिकली इस बार सबमिट होने वाला है। जैसे ही आपके टाइम जो पीरियड है वो कंप्लीट हो जाएगा तो आपको सबमिट करने की आवश्यकता नहीं है, वो अपने आप ही वहाँ पर हो जाएगा। इसके अलावा जो क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर रखे गए हैं तो देखिए जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए फिफ्टी परसेंटाइल रखे गए हैं, बाकी फोर्टी फाइव परसेंटाइल ओ बी सी के लिए और फोर्टी परसेंट रखे गए हैं एस सी और एस टी के लिए। इसके अलावा जो प्री एग्ज़ाम है उसमें सेकंड मेन एग्ज़ाम के लिए फाइव जो कैंडिडेट हैं उनको एक पोस्ट के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। मान लीजिए अगर एक पोस्ट आती है तो उसके लिए पाँच कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा ईच ईच कैटेगरी से। जैसे मान लीजिए जनरल से पाँच, ओबीसी से five, S C S T W सभी से फाइव फाइव किए जाएंगे। इसके अलावा जो सेकंड एग्ज़ाम आपका होने वाला है, जो मेन एग्ज़ाम होने वाला है फिफ्थ ऑफ मई को, उसके हंड्रेड एम सी क्यू आएंगे, नब्बे मिनट का आपको टाइम मिलेगा, वन थर्ड मार्किंग होने वाली है। यहाँ पर भी वही होगा, पाँच सेक्शन होंगे, बीस क्वेश्चन एक सेक्शन में होंगे और अट्ठारह मिनट का आपको टाइम मिलने वाला है। इसके अलावा जब भी आपका टाइम ख़त्म हो जाएगा तो पेपर अपने आप सबमिट हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पर इस बार आपके लिए एक बड़ी चुनौती सामने आ रही है कि जो हर क्वेश्चन है उसके लिए एम्स ने टाइम फिक्स कर दिया है। तो साथियों बिल्कुल केयरफुली आपको अब पेपर करना होगा। आपकी जो प्रैक्टिस है वो इतनी होनी चाहिए कि एक बार क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको तुरंत वहाँ पर क्लिक करना है, लेकिन घबराना बिल्कुल भी नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आप 20 के 20 क्वेश्चन एक सेक्शन के अटैम्प्ट ही करें। जो आपको आ रहा है आप पहले वो अटैम्प्ट कीजिए, उसके बाद आप अगर आपको लग रहा है कि मैं बी सी में कन्फ्यूज़न हूँ तो आप उस हिसाब से फिर आगे बढ़ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अब जो एमसेज हैं कि कितनी पोस्ट यहाँ पर हो सकती हैं तो वो भी आप देख लीजिए एक बार, क्योंकि यहाँ पर जो अभी करवाया गया है एम्स की जो लिस्ट है वो अभी आनी बाकी है, किसमें कितनी पोस्ट आनी है वो अभी बाकी है। इसके अलावा सीबीटी जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो अगर मल्टीपल स्टेज में होगा या फिर मल्टीपल शिफ्ट में होने वाला है तो उसके लिए जो नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस है वो कंप्लीट करी जाएगी, उसके बाद ही आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर होने वाला है। सिलेबस आपका वही है जो NURSING में अपन रहते हैं, NURSING में जो भी सब्जेक्ट हैं वही यहाँ पर सिलेबस रहने वाला है। इसके अलावा जो भी आपका मेरिट लिस्ट आएगी उसी हिसाब से आपको सीट अलॉट की जाएगी। जो सेकंड आपका जो मेन एग्ज़ाम होगा उसमें जितने आपके मार्क्स आएंगे उसी आधार पर आपको एम्स अलॉट होगा। प्री में तो आपको केवल और केवल क्वालिफाई होना है, उसमें आपको ये नहीं है कि उसके नंबर आपके मेन में जुड़ेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। इसके अलावा कोई भी वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी, ये आपको हम अभी बता देते हैं। कोई वेटिंग लिस्ट NORCET के लिए नहीं आने वाली है। इसके अलावा जो एम्स इसमें आने वाले हैं तो एम्स की जो अभी तक इन्होंने लिस्ट है वो दी नहीं है, लेकिन ये इन्होंने डिटेल दी है कि ये जो एम्स हैं वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करने वाले हैं, लेकिन एट्टी ट्वेंटी रिजर्वेशन जो का त्यों रखा गया है, तो एट्टी ट्वेंटी रिजर्वेशन है साथियों यहाँ पर, बिल्कुल आप तैयारी में लग जाइए। धन्यवाद साथियों।